वापी की पोदार इंटर्नेशनल स्कूल के छात्रों ने फेलाई चागरुपता, नुकर नाटक एवं रेली के माथियम से दिया सामाजी के संदेश. वापी की पोदार इंटर्नेस्टर स्कूल के चात्रों ने समाज में परिवर्तन का संदेश लेकर जागरुकता फिलाई स्कूली चात्रों ने इस वरा नुकर्नाटक एवं रेवी के माथ्यम से समाज में परिवर्तन का संदेश दिया समाज में इन दिनों प्रस्टाचार एवां प्रिश्वत जैसी पदियां फैली हुई है इन दुशनों को देश से हटाने का संदेश स्कूली चात्रों ने समाज में नुकर्माटक के माधियों से दिया इसके बार चात्रों ने हाथों के बैनर लेकर रेली निकालकर समाच में जब रुकता फैलाई चात्रों ने समाच के इन दुशनों को हटाकर सूर्शासन की स्थावना की पांग लेकर यह रेली निकाली में लेकर पांग की रेली तो है हम लोग जो भी करते हैं क्यर्ट में भार्त में जो भी कर्रप्शन होता है वह सब मिटाने के लिए अम लोग सब दिखाने लिएस children में पूरी टीम में इसमें बहुत मैंनिति लीती और इसलिए हम लोग चाते हैं कि हमारा देश सबसे आगे रहे और करप्शन हमारे देश में जो है वो और देशों की तरह खतम हो जाएगे अब बना पुदार इंटरनाशनल स्कूल वापी उनका बच्चे के जरीए हमारा शिक्षाइक जो रेस्पॉंसिबिलिटी है जितना आम लोग का जिम्यदारी है वो थोड़ा थोड़ा प्रयास थोड़ा थोड़ा कोशिश दिखाया नुकरनाटक किया यहां पे और इसके बाद एक रैली होगा अभी यह मेसेज है डेमोक्रेसी इंडिया इस लार्ज़ेस डेमोक्रेसी इंडिया माना जाता है कि सबसे बारा डेमोक्रेसी है दुनिया का तो हम लोग इसमें गर्ब मेहसूस करते हैं हर इंसान हर citizen हम लोग समझते हैं कि हम लोग जब इंडियन है तो हम लोग को छाती फूल जाता है गर्ब से होना बच्चे किसी हद में वो हिसाब से कम नहीं है हर बच्चे पोदार का बच्चे ये दिखाने का कोशिश किया कि हम लोग का जो जिम्मदारी है किस तरह निभाय जाए हम प्रिंसिपल पोदार इंचरनेशनल स्कूल मेरा नाम स्मारजीत दासगुपता और मेरा टीम मेरा एड्मिन आफिसर मिस्टर गौरंग सोनी मेरा टीचर इस सबने बच्चे के साथ मिलके ये गोशिश दिखाया किस तरह एक चेंज आ सकता है सारा देश में अभी एक चेंज का लेहर आ रहे हैं उमीद है लोगों को कि करप्शन जो जो तकलिफ है हो जाएगा हम लोग का भी उमीद है आगे चलके वो उमीद हमी लोग को पुरा कर करना है कोई वी चेंज कोई वी प्रक्रिया अपने आप नहीं होता है अगर सुधार होगा तो हम ही लोग से होगा और हम लोग को अपना जिम्मदारी समझना है यही कोशिश था नुकर नाटक में और अब जो रैली निकलेगा इसी कोशिश के उपर हम बच्चे ने प्लैकर बनाया है और अपना हुनार दिखाया है